परिबार अपने गर को लेकर बेहत चिंतित है उनकी चिंता का मूल कारण है नगर परशत की अंदेखी जिसका अंदाजा उनके गर को देखकर आसानी से लगाया जा सकता है गर के आगे का लगा डंगा काफी समें पहले बारिश के कारण गिर चुका है जिसके कारण उनके गर की नीव फिल चुकी है गर गिर ना जाये इसके लिए उन्होंने अस्ताइ तोर पर टीने लगाकर बल्यों के सहारे गर कुस रक्षा परदान करने का पर्यास किया है लेकिन ये अस्ताई परवंद है अगर समें रहते गर के आगे का डंगा नहीं लगाया गया तो उनके गर को नुकसान पहुंच सकता है। क्रिशन कुमार ने बताया कि बेपार्शत से लेकर कार्यकारी अधिकारी तक शिकायत कर चुके हैं लेकिन सिवाए आसवाशन के अभी तक कोई कारेवाई नहीं की गई है। लेकिन सबी उनकी बात को अंसुना कर रही हैं। उन्होंने कहा कि महच सोलन के अस्पटाल में सफाई कर्मी हैं साथ से आठ हाजार रुपे बेतर में उनके गर का गुजारा बेह मुश्किल से चालता है। तो ऐसे में बेगर की मुरमत नहीं करवा पा रही हैं। इसलिए ब दंगा है जो गिरने की कगार पर यह सर हमने बहुत कोशिश करी अपने वार मेंबर को भी बोला है और हमने कमेटी में भी कई बार इंफॉर्मिशन दिये कि सर ऐसे ऐसे प्रॉबलम में हैं। और हमारी आठ से दस लोगों की फैमिली घर में रहती है। अगर जो रात को बार यह आठ दस जार पंदरा जार पर हम कमाते हैं उसमें खाने का खर्चा उठाएं अपना घर के लिए करें। बस यह बोलके रह जाते हैं कि कोई नहीं हम करते हैं बात और करवा देंगे इस काम को उसके बाद कोई फूसता ही नहीं है। डरी लगा रहता है सर फैमिली है बच अगले घर में रहती हुं ना तो डंगकर गिरने का बहुत डर रहता है डर बना रहता है क्योंकि सारे डूटी ओ पर होते हैं तो मेरे बची कई जब करको अपने।